लोकसभा चुनाव के बीच हर्याना में सत्तारोर बीजेपी सरकार बड़ा जटका लगा है। कारण, तीन निर्दलिय विधायकों ने मंगलवार को घोश्वा की कि उन्होंने राज्य में नायप सिंग सैनी के नेत्रित्व वाली सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया तीन विधायकों सोमबीर सांगवान, रंधीर गोलेन और धर्मपाल गोंडर ने ये भी कहा कि उन्होंने चुनाव के दोरान कॉंग्रेस को समर्थन देने का फैसला किया है। पर यह निर्नय लिया है। प्रेसवारता में बोलते हुए प्रदेश कॉंग्रेस प्रमुक उदैभान ने कहा, तीन निर्दलिय विधायकों, सोमबीर सांगवान, रंधीर सिंग गोलेन और धर्मपाल गोंडर ने भाजपा सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया है और क निर्दलिय विधायकों का समर्थन प्राप्त था, लेकिन जेजेपी ने भी समर्थन वापस ले लिया था और अब निर्दलिय है भी अपना समर्थन वापस ले ले रहे हैं। देभान ने कहा, नायप सिंग सैनी सरकार अब अलपमत सरकार है। सैनी को अपना इस्तीफा दे देना चाहिए क्योंकि उन्हें एक मिनट भी रहने का अधिकार नहीं है। अब विधान सभा चुनाफ तुरंथ होने चाहिए। भुपिंदर सिंग हुड़ा ने हर्याना में राष्ट्रपती शासन की मान करते हुए दावा किया कि भाजपा सरकार जादूई आकड़े से कम पर आ चुकी है। कुछ निर्दलिये विधायकों द्वारा हर्याना सरकार से समर्थन वापस लेने और कॉंग्रेस को समर्थन देने की खबरों के बारे में पूछे जाने पर हर्याना के मुख्यमंत्री नायब सिंग सैनी ने कहा, मुझे ये जानकारी मिली है। शायद कॉंग्रेस कुछ लोगों की इच्छाओं को पूरा करने में लगी हुई है. अब कॉंग्रेस को जनता की इच्छाओं से कोई लेना देना नहीं है. हर्याना में कुल 90 विधानसभा सीटे हैं, यहां का जादूई आकड़ा 46 है. यानि किसी भी दल को सरकार बनाने लिए कम से कम 46 विधायकों की जरूरत है. लेकिन राज्य की दो सीटे फिलहाल खाली हैं, ऐसे में जादूई आकड़ा 45 बचता है. वर्तमान नंबर गेम की बात करें तो बीजेपी का आकड़ा बहुमत से कम नजर आ रहा है. इसे समझने के लिए नंबर पर ध्यान देने की जरू बीजेपी के पास 40 अपने विधायक है. इनके अलावा दो निर्दलिये और एक विधायक हर्याना लोकहित पार्टी गुपाल कांदा का समर्थन भी बीजेपी के पास है. इस लिहाज से बीजेपी सरकार के पास 43 विधायकों का समर्थन है. वहीं कॉंग्रेस और अन्य दलो के विधायकों की बात करें तो कॉंग्रेस के पास 30 विधायक है, जबकि 3 निर्दलिय विधायकों ने भी समर्थन देने का ऐलान कर दिया है, इसके अलावा जे जे पी के पास 10 विधायक है, एक विधायक आए NLD का है, इसके अलावा एक और निर्दलिय विधायक बचता है, कॉंव्रेस का दावा है कि फिलहाल बीजेपी सरकार अलपमत में आ गई है.